हाँ हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT ZONE में। इस वीडियो से हम डिस्कस करेंगे, देखिए जो भी हमारा छूटा हुआ है, क्योंकि class 12th का ऑलमोस्ट हम बहुत कुछ डिस्कस कर चुके हैं class 12th का, class 12th की geography, लेकिन सब में कुछ ना कुछ छूटा हुआ है। जैसे geography का कुछ चैप्टर छूटा हुआ है, मतलब जो geography पीपल एंड इकॉनमी बिल्कुल पूरा छूटा हुआ है। ह्यूमन geography का काफ़ी चैप्टर डिस्कस कर चुके हैं। उसके अलावा history का, history का तो ancient history, modern history complete, medieval history का दो चैप्टर बचा हुआ है। सेम इसी तरह इंडिया आफ्टर independence यानी पॉलिटिकल साइंस की दोनों बुक का, दोनों बुक का दो दो चैप्टर छूटा हुआ है इंडिया आफ्टर independence. तो हम क्या करें, जो हमारा छूटा हुआ है सबसे पहले वो डिस्कस कर ले रहे हैं, उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। वैसे भी क्वेश्चन आंसर मैं Unacademy पे करा रहा हूँ, तो अगर वो FREE है, आप लोग आना चाहते तो आ सकते हो। और तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसमें क्या-क्या है, तो सबसे पहले मैं बता दूँ, इस साल के लिए, इस साल के लिए कुछ चैप्टर को हटाया गया सिर्फ इस साल के लिए। जैसे पॉलिटिक, politics in India since independence के लिए कौन-कौन चैप्टर हटाया गया है, प्लान development हटाया गया है, India foreign policy, social and new social movement और रीजनल एस्पायरेशन। देखो रीजनल एस्पायरेशन तक हम एक, इसके बाद एक ही चैप्टर बचता है, तो रीजनल एस्पायरेशन का कुछ बचा हुआ है हम वो करा लेते हैं, क्योंकि आपको अगर गवर्नमेंट एग्जाम देना है, गवर्नमेंट एग्जाम देना है तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक होता है रीजनल एस्पायरेशन के बारे में। क्लियर। इंडियन फॉरेन पॉलिसी के बारे में कुछ टॉपिक डिलीट हो चुका है, लेकिन ये सब हम डिस्कस कर ही चुके हैं। प्लान development भी डिस्कस कर चुके हैं। और जो एक और बुक है, दूसरी बुक, उसका दो चैप्टर छूटा हुआ है, तीन chapter, security, environment and globalisation, हम तीनों डिस्कस कर लेंगे। आप बोलोगे तो मैं पहले ग्लोबलाइजेशन डिस्कस कर दूँ, उसके बाद वो दोनों डिलीटेड वाला कर दूँगा, लेकिन करूँगा ज़रूर। क्लियर। चलिए, तो ये वाला देख लीजिए कि आप एक प्लेलिस्ट आपको दिख रहा है, प्लेलिस्ट में आपको दिख रहा है कि हो चुका है सब। क्लियर। प्लेलिस्ट में दिख रहा है ना कि सारा चैप्टर हो चुका है, रीजनल एस्पायरेशन तक हो चुका है। चलिए आगे चलिए, ये भी देखिए contemporary world politics जो है India after independence, sorry contemporary world politics, ये भी काफ़ी हो चुका है। इसमें जो तीन चैप्टर बचा है कंटेम्प्रेरी, इसमें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो कि यूएन के बारे में दिया है, इसका कुछ पार्ट बटा है, बचा है। इसके बाद तीन चैप्टर हमने जो देखा था सिक्योरिटी, ग्लोबलाइजेशन, एनवायरनमेंट से रिलेटेड ये बचा हुआ है। क्लियर। तो आप मुझे Unacademy पे फॉलो कर सकते हो, dheeraj kumar नाम से। आप देख लीजिए हमारे जो चैनल है उसी के नाम से आईडी है यहाँ पे, zone N C E R T dash five five seven one. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्लियर। तीन टॉपिक इसका बचा हुआ है, एक बचा हुआ है sikkim merger, एक बचा हुआ है गोवा को कैसे लिबरेट किया गया, तीसरा टॉपिक एक बचा हुआ है कि इतने सारे मूवमेंट से हमने क्या सीखा, हमें क्या पता चला कि मूवमेंट से क्या फ़ायदा होता है, क्या नुकसान होता है, क्या मूवमेंट सही है, ये सब क्या क्या कैसे कुछ हुआ, सब कुछ सीखेंगे।
तो सबसे पहले सिक्किम की बात करते हैं। तो जब हम आज़ाद हुए तो सिक्किम हमारे देश का पार्ट उस समय नहीं था, सिक्किम हमारे देश का पार्ट नहीं था। सिक्किम एक प्रोटेक्टोरेट था। प्रोटेक्टोरेट का सिंपल मतलब है एक ऐसा ऐसा स्टेट जिसको जिसको क्या करे, इंडिया कंट्रोल करे, इंडिया प्रोटेक्ट करे, इंडिया कंट्रोल करे, लेकिन डायरेक्टली इंडिया के अंदर में नहीं है। चला उसको कौन रहा है? चला रहा है एक मोनार्क, जिसको हम बोलते हैं चोग्याल डायनेस्टी का मोनार्क चला रहा है। क्लियर। लेकिन सिक्किम को फिर मर्ज किया गया इंडिया में 1975 में और इंडिया का ट्वेंटी सेकेंड स्टेट बना। क्लियर है ना? मतलब इससे पहले तक वो क्या था, इससे पहले तक एक इंडिपेंडेंट, सिक्किम एक इंडिपेंडेंट कंट्री था। तो आपको लगे ओह अच्छा बड़ी आसानी से आके मिल गया होगा, नहीं, आसानी से नहीं मिला। एक बंदे का नाम है काजी लेनदुप दोरजी खांग सारपा, उन, उनका जन्म 1904 में हुआ था। वो एक मूवमेंट थे, वो किस चीज़ के वो मतलब एक लीडर थे किस मूवमेंट के, चाहते थे सिक्किम में डेमोक्रेसी आए। ध्यान देना, चाहते थे सिक्किम में डेमोक्रेसी आए। डेमोक्रेसी क्यों? क्योंकि ये सिक्किम अभी एक राजा के अंदर था, ये नहीं चाहते थे कि सिक्किम हमेशा के से के लिए एक राजा के ही अंदर हो। तो इन्होंने बहुत सारा मूवमेंट स्टार्ट कर दिया है। तो leader of democratic movement in Sikkim इनको बोला जाता था। एक, एक पार्टी के लीडर थे जिसका नाम है, उस पार्टी का नाम है सिक्किम, उस पार्टी का नाम है सिक्किम प्रजामंडल, सिक्किम, सिक्किम प्रजामंडल। और उसी को ध्यान देना, सिक्किम प्रजामंडल के पार्टी, पार्टी के लीडर थे सिक्किम प्रजामंडल के। और उसके बाद वो लीडर, लीडर बने सिक्किम स्टेट कांग्रेस को 1962 में। जब ध्यान देना, उसके बाद वो इलेक्शन भी जीती और जब सिक्किम एक बार इंटीग्रेट हो गया तो इनका मोटिव पूरा हो गया, तो ये अपने पार्टी को merger करवा दिए इंडियन नेशनल कांग्रेस में। क्लियर। उसके बाद समझ रहे ना, यानी 1975 तक अकेले था, उसके बाद नाइन मतलब नाइनटीन, उसके बाद इंडिया मिल गया। लेकिन हुआ कैसे, 1962 से ही मूवमेंट चल रहा था, किसके द्वारा, उन लीडर के द्वारा। डेमोक्रेसी चाहते थे और ये चाहते थे कि चोग्याल डायनेस्टी से हटाया जा सके, चोडे चोग्याल डायनेस्टी से। तो उसके बाद वो इंडिया में कम्प्लीटली शामिल हो गया। पहले क्या था, पहले एक प्रोटेक्टोरेट था। क्लियर। अब हमें क्या लगता है कि नेशनल इंटीग्रेशन को मेंटेन रखने के लिए, नेशनल इंटीग्रेशन के लिए को मेंटेन रखने के लिए क्या ऐसे जो मूवमेंट आते रहती हैं, जैसे आसाम, जम्मू एंड कश्मीर, श्रीलंका, पंजाब, सॉरी नॉर्थ ईस्ट में आसाम वगैरह में आया, जे एन के में आया या पंजाब वगैरह में आया, तो क्या मूवमेंट को दबा के अच्छे से दबाना क्या नेशनल इंटीग्रेशन का सबूत है कि कोई भी मूवमेंट हो जल्दी से दबा दो। नहीं, ध्यान देना, नहीं, इसका जवाब है नहीं, बिग नो। क्लियर? पूरे लास्ट छः डिकेड में हमने क्या देखा कि बहुत सारे स्टेटहुड की मांग हुई, ऑटोनॉमी की मांग हुई, स्पेशल स्टेटस की मांग हुई, लेकिन क्या इससे आपको क्या लगता है, इससे आ, मतलब हमें क्या लगता है कि इस इससे मूवमेंट को क्या फ़ायदा मिला भाई ना, मतलब इससे जो मूवमेंट हो रहा था स्टेटहुड मांगने के लिए, तो सरकार के पास क्या उपाय थे? सरकार चाहती तो दबा देती, लेकिन सरकार ने ऐसा नहीं किया। तो हम इस इतने सारे एग्जाम्पल देखे, J N K, north east, Assam और पंजाब, तो इतने सारे एग्जाम्पल से हमें कुछ लेसन सीखना है। सबसे पहला लेसन क्या है कि रीजनल एस्पायरेशन बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का। रीजनल एस्पायरेशन बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का। क्लियर है? रीजनल एस्पायरेशन तो चाहिए ही चाहिए। होता क्या है, रीजनल इशू, अगर किसी जगह पे रीजनल इशू आ रहा है तो हम उसको नहीं बोलेंगे यार वहाँ पे एबनॉर्मलिटी है, नहीं, वहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। आप रीजनल एस्पायरेशन हर जगह देख सकते हो, इवन स्मॉल कंट्री में, श्रीलंका में देख लो, तमिल लोग नहीं करते हैं, मतलब यूके में देख लो, यूनाइटेड किंगडम में देख लो, स्कॉटलैंड नहीं मांग करता है। तो रीजनल एस्पायरेशन तो होंगे ही होंगे। तो इसीलिए हमारे देश में जितना रीजनल एस्पायरेशन आता जाता है उसकी मांगें पूरी होती जाती है। यानी हम ऐसा बोल सकते हैं नेशनल बिल्डिंग या नेशनल बिल्डिंग का एक नेशन बिल्डिंग हमेशा एक प्रोसेस होता है। ऐसा नहीं कि हमारा नेशन 1947 में बन गया, नहीं, नेशनल बिल्डिंग एक प्रोसेस होता है, एक ऑनगोइंग प्रोसेस होता है जो हमेशा चलता रहता है। क्लियर? नेक्स्ट क्या दबे, नेक्स्ट क्या हमने सीखा, पहला क्या सीखा कि भाई रीजनल जो मूवमेंट हो रहा है उसको होने दो, कोई दिक्कत नहीं। सेकेंड लेसन क्या सीखा, सेकेंड लेसन हमने सीखा कि तरीका क्या है, अगर कहीं मूवमेंट हो रहा है तो तरीका क्या है उस उस मूवमेंट को शांत करने का। भाई तरीका हमने सीखा, तरीका है डेमोक्रेटिक तरीका। डेमोक्रेटिक तरीका कैसे, आप डेमोक्रेटिकली नेगोशिएट कर सकते हैं, आप उसको सप्रेस मत कीजिए, सप्रेस दबाने का ट्राई मत कीजिए। जैसे पंजाब हमारा आसाम देखा कि बात से बात को सॉल्व किया जाता है, बात से टेबल पे प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है। क्लियर? और भी क्या हमने लेसन दिया, एक और लेसन देखा कि पावर शेयरिंग जरूरी है। ऐसा नहीं कि सारा पावर सेंटर अपने पास हथिया के रखे, नीचे स्टेट के पावर पास पावर, स्टेट के नीचे छोटे छोटे जगहों के पास पावर। अगर ऐसा नहीं आप दोगे, जैसे ही लोगों को लगने लगा, छोटे छोटे लेवल के लोगों को लगने लगा कि नेशनल लेवल के डिसीजन में, में मेरा तो कोई योगदान ही नहीं है, तो इनको बहुत एलियनेट फील कर लेने यार फिर मेरा जन्म, मैं किस, क्यों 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 हूँ मैं, मैं क्यों हूँ, मेरा क्या, मेरा स्टेटस क्या है, कुछ नहीं है। क्योंकि नेशनल बिल्डिंग के लिए जो भी जो भी कदम उठाए जा रहे हैं उसमें तो मेरा कोई हाथ ही नहीं है। तो हमने क्या देखा, पावर शेयरिंग इसलिए ज़रूरी है, if a region are not given a share in the national level decision making, उनको फीलिंग ऑफ इनजस्टिस, वो लोग मेरे साथ तो अन्याय हो रहा है, मुझे तो कोई कोई एलियनेशन का मतलब मैं तो बिल्कुल एलियनेट हो रहा हूँ, मेरा तो कोई हाथ ही नहीं है नेशन बिल्डिंग में। उसके बाद क्या है, रीजनल इम्बैलेंस का बहुत देखे कि हमने जब भी देखा, हमने देखा कि अगर एक स्टेट मतलब बहुत ज़्यादा पुअर है और एक स्टेट के पास बहुत ज़्यादा पैसा आ गया तो दोनों में बहुत ज़्यादा वो होने लगी, थोड़े अजीब तरीके की फीलिंग आने लगी। तो ऐसे जगह पे तो यहाँ पे क्या होगा, पुअर स्टेट से रिच स्टेट की तरह माइग्रेट होने लगी, रीजनल इम्बैलेंस होगा। ये भी सही नहीं है, ये भी एक सोसा ये भी एक राज्य के लिए सही नहीं है। फाइनली हम क्या मानते हैं, फाइनली इतने केस से हम एक चीज़ तो बहुत अच्छा समझ गए कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल मेकर थे वो कितने दूरदर्शी थे, कितना बड़ा सोचते थे, ताकि उन्होंने हमारे संविधान को फ्लेक्सिबल बनाया। मतलब रिजिड तो बना ही, रिजिड के साथ फ्लेक्सिबिलिटी दे, फ्लेक्सिबिलिटी क्योंकि हम इतने डाइवर्स कंट्री है, मांगे उठती रहती है, अगर उसके मांगों को मांगों को पूरा करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना पड़े तो करेंगे, संविधान में अमेंडमेंट करेंगे, लेकिन उनके लिए अगर कुछ नहीं किए तो कोई फ़ायदा ही नहीं। तो हम संविधान जो बनाने वाले हैं उनको थोड़ा अप्रिसिएट करना चाहिए कि कितने दूरदर्शी थे, फॉरसाइटेडनेस थे, कि उन्होंने थोड़ा संविधान को संविधान को थोड़ा फ्लेक्सिबल बनाया, जिसके कारण और कुछ स्टेट को मतलब ऑलमोस्ट सारे स्टेट को बराबर पावर दिया, कुछ स्टेट को जिसकी ज़रूरत थी ऑटोनॉमी की उसको ऑटोनॉमी भी दी, ऐसे किया उन्होंने। क्लियर। उसके बाद कंक्लूजन में हम क्या बोल सकते हैं, कंक्लूजन में एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन बोल सकते हैं कि दूसरे कंट्री के दूसरे कंट्री को हम अपने कंट्री से डिफ्रेंशिएट कैसे कर सकते हैं। दोनों अगर सेम चैलेंज फेस करते हैं, ध्यान देना, इंडिया और एक और कंट्री है जो सेम चैलेंज फेस करता है, लेकिन इंडिया क्या करता है, उसको डेमो डेमोक्रेटिकली हैंडल करता है, सामने चेयर पे बेंच पे बैठाता है, सामने बात करता है, फिर सॉल्व करने को ट्राई करता है। यानी इंडिया और दूसरे कंट्री में के सेम प्रॉब्लम में यही एक अंतर है कि इंडिया बात करके सॉल्व करने का ट्राई करता है, दूसरे देश नहीं करते हैं। क्लियर। तो यहाँ पे यहाँ पे इसलिए बता रहा है कि क्योंकि इंडिया डेमोटिक डेमोक्रेटिकली हैंडल करता है, तो रीजनल एस्पायरेशन, जो रीजनल एस्पायरेशन इंडिया में इतनी बार मूवमेंट हुआ, लेकिन कभी भी सेपरेशन वाले मूवमेंट नहीं हुई कि हम इंडिया को छोड़ के ही चले जाएंगे। क्लियर। तो इससे इंडिया की एक बहुत बड़ी उपलब्धि मान सकते हैं। Thus politics in India has succeeded in accepting regionalism as a part. हाँ, हमें पता है रीजनलिज्म किसी एरिया में मांग जो उठ रही है वो करेक्ट है, मतलब वो एटलीस्ट हम उसकी मांग, ध्यान देना, सेंटर कभी ये नहीं बोल सकता, सेंटर ध्यान देना, सेंटर भले ही उसकी मांग माने या ना माने, लेकिन लेकिन उसका जो हक है मूवमेंट करने से, मूवमेंट करने का, मूवमेंट करने से उसको कोई नहीं रोक सकता, ये इंपॉर्टेंट है। क्लियर। उसके बाद गोवा की लिबरेशन की बात करते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ लिखा हुआ है राजीव गांधी जी के बारे में। प्राइम मिनिस्टर थे 1984 से 1989 तक, इंदिरा गांधी के बेटे थे। उन्होंने पॉलिटिक्स को ज्वाइन कर लिया था 1980 के बाद। बहुत सारे एग्रीमेंट साइन किए पंजाब, मिजोरम और आसाम का जो स्टूडेंट यूनियन था उसके साथ। Pressed for the more open economy, ज़्यादा से ज़्यादा ओपन इकॉनमी की बात करते थे। कंप्यूटर टेक्नोलॉजी को उन्होंने लाया। इंडियन आर्मी को उन्होंने सेंड किया श्रीलंकन गवर्नमेंट के पास ताकि वो जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको दूर किया जा सके, श्रीलंकन तमिल, सिंहाला तमिल कॉन्फ्लिक्ट को। इसको, इनको एसेसिनेट कर दिया गया बाय लिट्टे सुसाइड बम्बर। क्लियर। तो अब गो, गो, goa liberation आर्मी के बारे में डिस्कस, गोवा के छूट के, गोवा को कैसे लिबरेट किया गया उसके बारे में बताते हैं। 1947 में क्या हुआ, ब्रिटिश तो चले गए चले गए, लेकिन पुर्तगीज ने गोवा को छोड़ा ही नहीं। सोलहवीं शताब्दी से गोवा दमन एंड दीव को रखे थे और रिफ्यूज कर दिए, छोड़ना छोड़ना ही नहीं चाहते थे। क्लियर। उनका मेन एक मुद्दा था कि मैं अगर यहाँ से चले जाऊँगा तो इसको संभाल ही नहीं सकते लोग। क्लियर। उसके बाद गोवा को लिबरेट किया गया 1986 में पुर्तगीज से, आर्मी की मदद से, इंडियन आर्मी ने ऑपरेशन किया और उसके बाद गोवा दमन एंड दीव को यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर कर दिया गया। उसके बाद हुआ क्या, दो प्रॉब्लम आ रही थी। एक महाराष्ट्रवादी गोम गोमंतक पार्टी थी एमजीपी, वो चाहती थी कि गोवा में मैक्सिमम पीपल, दो दो गुट बट गया है, एक है एमजीपी। एमजीपी क्या बोलती है कि भाई गोवा में मैक्सिमम पीपल मराठी बोलते हैं, इसलिए इसको मराठा, महाराष्ट्र का पार्ट बन जाना चाहिए। लेकिन यूजीपी जो यूनाइटेड गोवन पार्टी थे बोले नहीं भाई, नहीं भाई, गोवा में मैक्सिमम पीपल कोंकणी बोलते हैं, इसलिए गोवा को अलग रहना चाहिए, गोवा को बिल्कुल अलग रहना चाहिए। तो इसके बाद 1967 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पे ओपिनियन पोल किया। ओपिनियन पोल किसको, गोवा के लोगों को। तो इसमें मैक्सिमम परसेंटेज लोगों ने बोला कि मैं, मतलब हम अलग रहेंगे, हम किसी और राज्य में शामिल नहीं होंगे, इसको रेफरेंडम बोलते हैं। तो उसके बाद, उसके बाद गोवा को यूनियन टेरिटरी बना दिया, लेकिन 1987 में गोवा को सेपरेट एक स्टेट बना दिया गया जिसकी कैपिटल है पणजी।
क्लियर? तो हमारा ये चैप्टर ख़त्म हो गया। नेक्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे कौन सा? नेक्स्ट चैप्टर जो हम स्टार्ट करेंगे, जो पॉलिटिक्स, जो लेटर साइड में जो पॉलिटिक्स हुआ है उसके बारे में हम देखेंगे, और अभी तक जो पॉलिटिक्स चले उसके बारे में भी थोड़ा थोड़ा जान लेंगे। तो चलिए, thank you, thank you so much. तो आपको क्या करना है, आपको शेयर करना है बस, क्योंकि जब ये मैं पुराना सीरीज़ का जो वीडियो बनाया था वो उस समय सब्सक्राइबर कम थे तो लोगों को पता नहीं चला, इसलिए मैं इसको प्लेलिस्ट को ख़त्म कर दे रहा हूँ ताकि पूरा का पूरा प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा सामने। और चलिए बस यही है, आपको कोई भी डाउट हुआ तो मेरे नंबर पे आप मैसेज कर देना। मेरा नंबर है 9582062485। क्लियर? आप मेरे नंबर पे मैसेज कर देना। आपको class 12th का टेलीग्राम ग्रुप है उसमें ज्वाइन करवा दूंगा, सेम नंबर पे टेलीग्राम भी है, तो आप दोनों में से किसी पे भी मैसेज कर देना, whatsap, टेलीग्राम कुछ पे भी। चलिए मिलते हैं, ठीक है, thank you.